नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब यदि इस तरीके से आ जाए कि cos x plus cos y, तो इसे हम two cos x plus y by two cos x minus y by two लिख सकते हैं। और अगर cos x minus cos y आ जाए तो उसे आप minus two sine x plus y by two sine x minus y by two लिख सकते हैं। अब यहाँ पर तो cos x minus cos y या फिर cos x plus cos y आया। यदि यहाँ पर आ जाए sin x plus sin y, तब हम क्या लिखेंगे? तो देखिए sin x plus sin y को two sin x plus y by two cos x minus y by two लिखा जा सकता है। अब यदि यहाँ पर sin x minus sin y आ जाए तो उसे हम क्या लिखेंगे? Two cos x plus y by two sine x minus y by two. अब देखिए यहाँ पर यदि आपको two cos x cos y दिखे तो आप उसे cos x plus y plus cos x minus y लिखेंगे। ठीक है, आपको ये ध्यान रखने हैं। हम इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे तब आपको ये और अच्छे से समझ में आएंगे। अब यहाँ पर यदि minus two sine x sine y हो तो उसे cos x plus y minus cos x minus y लिखेंगे। अगर यहाँ पर two sine x cos y दिया जाए तो उसे sine x plus y plus sine x minus y लिखेंगे। अब यदि यहाँ पर दिया जाए two cos x sine y तो इसे sine x plus y minus sine x minus y लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें सिद्ध करना है कि बायां पक्ष जो है वो दाएं पक्ष के बराबर है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे बायां पक्ष और इसे हम लिख देंगे एल एच एस। ठीक है, तो आप इसे क्या लिख देंगे, ये है cos seven x plus cos five x upon sine seven x minus sine five x. अब यहाँ पर हमें चाहिए कॉट। आप इतना जानते हैं कि कॉट को कॉस अपॉन साइन इस तरीके से लिखा जा सकता है, यानी कि आपको यहाँ पर चाहिए cos x upon sine x. परंतु यहाँ पर तो कॉस के दो आपको पद दिख रहे हैं जो ऐड हो रहे हैं। हमें यहाँ पर क्या करना होगा, इस प्लस को यहाँ से हटाना होगा। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर भी आपको साइन के दो पद दिख रहे हैं, है ना, और वो भी माइनस से जुड़े हुए हैं। तो हमें क्या करना होगा, इसे यहाँ से हटाना होगा। यानी कि न्यूमरेटर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हमें cos 7x plus cos 5x को क्या लिखना होगा, ये देखिए यहाँ पर जो ये पहला वाला सूत्र है तो इससे प्लस साइन हट जाएगा, है ना। और यहाँ पर देखिए यदि हम बात करें डिनोमिनेटर की तो यहाँ पर sine 7x minus sine five x है, तो इसमें हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हम ये लगाएंगे क्योंकि माइनस है। क्या इतनी बात समझ में आई? तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हो जाएगा two cos seven x plus five x, है ना, अपॉन टू, और क्या हो जाएगा, और यहाँ पर आ जाएगा cos seven x minus five x by two. इसे थोड़ा ढंग से लिखेंगे, यहाँ पर ये इस तरीके से आएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? अब यहाँ पर जो ये डिनोमिनेटर है इसे आप क्या लिखेंगे, बताइए इसे क्या लिखें, इसे आप लिखेंगे two cos seven x plus five x by two और sine seven x minus five x by two. ठीक है, अब देखते हैं ये क्या आया। ये आ जाएगा टू कॉस, ये हो जाएगा twelve x divide by two six x, two cos six x, और ये क्या हो जाएगा cos two x upon two यानी कि कॉस एक्स अपॉन ये हो जाएगा टू, ये आ जाएगा कॉस सिक्स एक्स और ये आ जाएगा साइन एक्स। यहाँ पर आपको क्या दिखा, टू से two cancel, cos six x से कॉस सिक्स एक्स कैंसिल, और हमें फाइनली मिल गया कॉट एक्स। और कॉट एक्स क्या था, कॉट एक्स है आर एच एस, तो हमने ये सिद्ध कर लिया ना। देखिए यहाँ पर जो एल एच एस है वो बराबर आ गया आर एच एस के, अतः हमने ये सिद्ध कर लिया, तो आप लिखेंगे अतः सिद्ध हो गया। तो इस तरीके से आपको ये जो सूत्र हैं यहाँ पर लगाने होंगे।